Hello everyone, this is Pooja Singh and welcome back to our channel stock247। जो भी चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते टाइम बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। जब भी मैं लाइव आऊँ उसकी भी नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले। एंड हाँ, स्पीड अगर आपको फास्ट लग रही है तो जो वीडियो आप देख रहे हो उसी वीडियो में आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, आप स्लो भी कर सकते हैं एंड स्पीड बढ़ाकर भी देख सकते हैं। सो जिन्हें भी फास्ट लगे वो स्लो करके देख लें। सो, आज इस वीडियो में जैसा कि आपने देखा कि मार्केट जो है काफी अच्छा रिवर्स कर गया है एंड इसके पहले जो वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कराई थी सब कुछ आपको समझाया था एंड ये आपको कुछ एग्जांपल्स दिए थे कि हमारा इंडियन मार्केट किस तरीके से पॉजिटिव है एंड रिवर्सल की पोटेंशियल्स किस तरीके से नजर आ रही है एंड इसके साथ ही patience is power of stock market कैसे है ये भी आपको बताया था। कई सारे आपको एग्जांपल्स दिए थे जैसे कि सेंट्रल बैंक का भी एग्जांपल आपको दिया था या फिर और भी बहुत सारे एग्जांपल्स रशिया यूक्रेन वार के साथ साथ इसराइल हमास सब कुछ आपको समझाया था, ठीक है। सो, यहाँ पर चीजें कहीं ना कहीं बेहतर देखने को मिली है एंड अपना इंडियन मार्केट काफी पॉजिटिव हो गया है। सो, इस हिसाब से जो है सबसे पहले देखिए उस दिन आपको ये भी बोला था कि सबसे ज्यादा गिरावट स्मॉल कैप मिड कैप में देखने को मिलती है एंड जब तेजी आती है तो स्मॉल कैप मिड कैप में ही सबसे ज्यादा देखने को मिलती है। जैसा कि आज का माहौल कुछ ऐसा ही है, small cap and mid cap, ऐसे कि हालांकि आज लार्ज कैप ने भी बहुत सारे ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। एंड इसके साथ ही यहाँ पर बताना चाहती हूँ मैं, सो इस टाइम मार्केट में रिवर्सल का कारण यही था कि अपना इंडियन मार्केट स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव देखते हुए काफी डाउन आ चुका था, तो काफी लोगों ने investment की, खरीदारी की है, तब जाके प्राइसेस बढ़ रहे हैं। एंड ऑब्वियस सस्ता मिलेगा तो कौन नहीं इंडियन मार्केट में अपनी इन्वेस्ट करना चाहेगा। बाकी एफ आई आईज एंड जो बेच रहे हैं या प्रॉफिट बुक कर रहे हैं उनकी छोड़िए, डोमेस्टिक इन्वेस्टर या फिर अपने रिटेल इन्वेस्टर इतने ज्यादा हैं इन्वेस्ट करने के लिए कि मार्केट को काफी अच्छा ले जाते हैं। सो, इसके पहले एक और चीज आपको बताई थी मैंने जब लेटेस्ट वीडियो आपको दी थी जब गिरा था मार्केट, तो उन्हीं स्टॉक्स में एडिंग एक्युमुलेटिंग के लिए आप लोग पूछ रहे थे, तो 20 टू 25% जो डाउन हो उसमें एडिंग करना बेटर होता, या फिर उन स्टॉक्स को टारगेट करना जो कि रडार पर रखना जो 20 टू 25% डाउन है, ठीक है, उनमें रिवर्सल आ सकता है। तो यहाँ पर आज इस, इस वीडियो में जैसे कि आप लोग मार्केट रिवर्स करा है तो काफी सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं कि इस टाइम कौन से स्टॉक जो है हमें रडार पर रखने चाहिए, कौन से स्टॉक को जो है हम ट्रैक कर सकते हैं, अब मतलब किस स्टॉक को फोकस में रखें। तो यहाँ पर चलिए मैं आपको 10 स्टॉक बताती हूँ जिसमें small cap, mid cap, large cap तीनों ही इंक्लूडेड हैं एंड एक सबसे इंपॉर्टेंट ये तीनों ही 50% से ज्यादा के करेक्शन में है, 50%, 60%, 70%, 80% तक के करेक्शन में है। सो, गिरावट में देखिए जिन स्टॉक्स में 30% से ज्यादा का करेक्शन हो, 40% से ज्यादा का करेक्शन हो, कंपनी अच्छी हो, लेवल्स अच्छे हो, तो उन स्टॉक्स को ट्रैक किया जा सकता है, उन स्टॉक्स को रडार पर रखा जा सकता है, लिस्ट में रखा जा सकता है। सो, चलिए देखते हैं कि वो कौन-कौन से स्टॉक हैं एंड इन 10 स्टॉक पर आप अपनी नजर बनाकर रख सकते हैं। जो स्टॉक आपको बेटर लगे, आपको सुटेबल लगे, उस हिसाब से आप इनको जो है टारगेट कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे मेरी तरफ से कोई भी बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है, वीडियो सिर्फ educational purpose है, नॉलेज बेस्ड है। मैं सिर्फ आपको यहाँ पर चीजें बताने वाली हूँ कि क्या एक्सपेक्टेशंस हो सकती है नॉलेज बेस्ड है इन्फॉर्मेशन बेस्ड है सारी चीज़। सो, वीडियो को पूरा देखकर आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि इनमें से कौन सा स्टॉक वाकई में बेटर है या फिर यहाँ पर जितने भी स्टॉक्स मैंने पिकआउट किए हैं फोकस के लिए वो सभी बेटर है या नहीं। एंड ज़्यादा से ज़्यादा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए ताकि आप सबके सपोर्ट से यूट्यूब भी प्रमोट करता है। एंड चलिए बात करते हैं अपने पहले स्टॉक सो, यहाँ पर फ़र्स्ट स्टॉक है अपना बैंक ऑफ़ महाराष्ट्र महाबैंक जो इस टाइम फोर्टी टू रुपीज पर ट्रेड कर रही है तीन परसेंट का जंप भी देखने को मिल गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो महाबैंक जैसे कि फोर्टी टू रुपीज पर ट्रेड कर रही है, हालाँकि हाई जो है नाइन्टी सेवन रुपीज का बना चुकी है एंड उनसे कंपैरिजन करें तो देख सकते हो आप सिक्सटी परसेंट के करेक्शन में स्टॉक मिल रहा है। सो ये स्टॉक को रडार पर रखा जा सकता है इस करेक्शन में, इस गिरावट में, क्योंकि इससे जो है आगे एक्सपेक्टेशंस अच्छी हो सकती हैं। नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पर सेकंड स्टॉक जो मैं फोकस कराना चाहूँगी वो है सेंट्रल बैंक ऑफ़ इंडिया। इसका रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा है, 90 परसेंट से प्रॉफिट जंप देखने को मिला है, एनपीए 1.78 परसेंट से डाउन हुआ है। हालाँकि आपको इसके लिए पहले जो लेटेस्ट वीडियो प्रोवाइड कराई थी इसका, इसी का एग्जाम्पल भी दिया था। एंड इस स्टॉक में भी अच्छी तेजी देखने को मिल रही है, फोर्टी फोर रुपीज पर ट्रेड कर रही है। हालाँकि आपको बता दूँ कि इसमें से थोड़े मिक्सअप स्टॉक है, कुछ आपको फिफ्टी रुपीज से कम वाले देखने को मिलेंगे, कुछ आपको जो है प्राइसेस ऊपर वाले भी मैं बताने वाली हूँ। एंड तीनों इंक्लूडेड है, small cap, mid cap, large cap, आपको हर कैटेगरी के स्टॉक्स में देखने को मिल जाएगा। सो सेंट्रल बैंक फोर्टी फोर रुपीज पर ट्रेड कर रही है। यहाँ पर आपके सामने देख सकते हैं कि ये स्टॉक जो है ऑलरेडी दो सौ बारह रुपए का हाई लगा चुका है एंड वहाँ से कंपैरिजन करें इस टाइम फोर्टी फोर रुपीज पर तो इस स्टॉक में 82 परसेंट की गिरावट है, 82.28 परसेंट, एटी टू परसेंट तक का स्टॉक में करेक्शन है एंड बहुत अच्छा सपोर्ट बनाकर ऊपर निकलने की पूरी पोटेंशियल इसमें दिख रही है। सो एक्सपेक्टेशंस अच्छी है, इसमें डाउन पर मिल रहा है, देन इसको भी रडार पर रखा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इसके पहले भी लेटेस्ट आपको जो है पीएनबी भी फोकस कराया था मैंने। इस टाइम हंड्रेड रुपीज से कम वाला स्टॉक सेवेंटी थ्री रुपीज पर ट्रेड करा है। पीएनबी का भी रिजल्ट काफी बेटर आया है, बहुत स्ट्रॉन्ग तो नहीं कहूँगी लेकिन फिर भी अच्छा आया है। सेवेंटी थ्री रुपीज पर ट्रेड करिए एंड इसी वजह से आज देखिए पांच परसेंट का जंप भी देखने को इस स्टॉक में मिल गया है। सो पीएनबी भी काफी बेटर है, काफी अंडर वैल्यूड, काफी सस्ते प्राइस पर स्टॉक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो सौ अस्सी रुपए का टू एटी का हाई लगाने के बाद ये स्टॉक इस टाइम सेवेंटी सिक्स परसेंट के करेक्शन में है। और क्या चाहिए एक बार कमेंट करके बताइए आप लोग कि क्या इन स्टॉक्स में मौका है नहीं है, इनको रडार पर रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए, जब इतने सस्ते प्राइस पर स्टॉक है, इनके रिजल्ट्स भी बेटर आ रहे हैं। तो इनसे अगर कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए, अगर बेटर लग रहा है तो वो भी कमेंट कीजिए ताकि दूसरे लोगों को भी पता चले कि एक्चुअली में क्या करना चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए बैंकिंग सेक्टर से ही नेक्स्ट स्टॉक है आईओबी इंडियन ओवरसीज बैंक, जो इस टाइम चालीस रुपए पर ट्रेड कर रही है। पांच परसेंट का जंप इस स्टॉक में भी देखने को मिल गया है। काफी अच्छी कंपनी है, बहुत ही लो प्राइस पर मिल रही है। यहाँ पर देखिए इस स्टॉक ने जो है ऑलरेडी दो सौ तीस रुपए का हाई लगाया है एंड उससे अगर कंपैरिजन करें तो इस स्टॉक में 85 परसेंट का गिरावट है। एंड जैसे कि हम हमेशा ही बात भी करते हैं, डिस्कस करते हैं, मैं कई बार वीडियो में आपको बताती हूँ कि जो भी stocks 60 percent, seventy percent, eighty percent, ninety percent तक अगर गिरावट देख रहे हैं, उनका फ्यूचर दिख रहा है, कहीं ना कहीं स्ट्रांग है, तो उनमें थोड़ा बहुत रिस्क लेना भी बनता है। वैसे इससे आप कितना सहमत है एक बार कमेंट करके बताइए। आईओबी को रडार पर रखा जाना चाहिए कि नहीं ये भी बताइए, क्योंकि मुझे तो इस टाइम थोड़ा सा बेटर लग रहा है। वैसे आप अपनी राय जरूर ही शेयर कीजिए। सो मुझे लगता है कि इस गिरावट में आईओबी भी बेटर ऑप्शन है। अब यहाँ पर कुछ लोग ये बोलेंगे कि मैम आपने तो चारों स्टॉक बताए, चारों ही बैंकिंग सेक्टर के ही बताए। हालाँकि आपको बता दूँ कि ये चारों मैंने जो बताए हैं सभी इसमें से एक सौ रुपए से कम है, बाकी पचास रुपए से कम वाले हैं। सो जो भी इस टाइम पचास रुपए से कम, सौ रुपए से कम वाले अगर आप लोग ढूंढ रहे हो तो इन स्टॉक्स को रडार पर रखा जा सकता है, इनको फोकस किया जा सकता है। ठीक है, अब ये हो गया। अब चलिए बाकी बात करते हैं। इसके बाद मैं एक स्टॉक फोकस कराना चाहती हूँ आपको। स्मॉल कैप स्टॉक है, प्राइसेस ज्यादा है लेकिन स्मॉल कैप स्टॉक है, वैरक इंजीनियरिंग लिमिटेड। कंपनी काफी अच्छी है, इसके फंडामेंटल आप लोग चेकआउट कर सकते हैं, देन अपना डिसीजन ले सकते हैं। फोर सिक्सटी रुपीज पर इस टाइम ट्रेड कर रही है। हालाँकि गिरावट देख सकते हैं आप काफी ज्यादा हो चुका है इस स्टॉक में, सो मौका हो सकता है। यहाँ पर देखिए बारह सौ रुपए का लगभग हाई लगा चुकी है स्टॉक एंड उसके हिसाब से सिक्सटी फोर परसेंट का करेक्शन है। एंड अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो आपको क्लियर नजर आएगा कि किस तरीके से अपना सपोर्ट रेजिस्टेंस बनाते हुए निकल रही है ये। एंड बहुत ही अच्छा 450 का सपोर्ट बनाकर यहाँ से बड़ा सा रिजेक्शन लिया है इसने, 440 तक डाउन आई थी एंड 450 का मेजर सपोर्ट था एंड यहाँ से रिजेक्शन आपको क्लियर नजर आ रहा, आ रहा होगा, ब्रेकआउट का रिटेस्ट एंड देन यहाँ से रिवर्स कर सकती है। आपको बताना चाहती हूँ कि 490 के ऊपर स्टॉक में काफी अच्छी तेजी भी देखने को मिल सकती है। सो वैरक इंजीनियरिंग में इस गिरावट का बेनिफिट देखा जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी। हालाँकि स्मॉल कैप तो ये भी है लेकिन प्राइसेस इसके ज्यादा हैं। सो अगर जो भी स्मॉल कैप में प्राइसेस से अगर आपको कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग हैं जो कम प्राइस ढूंढते हैं या फिर बहुत सारे लोग हैं जिनको प्राइस से लेना देना नहीं होता है, वो अपना सेफ जोन देखते हैं। तो उस हिसाब से यहाँ पर हैप्पीएस्ट माइंड आज आपसे पहले भी कई बार फोकस कराया था, 900 पर भी जब हैप्पीएस्ट माइंड को फोकस कराया था तो उसमें आपको लेवल्स बताए थे कि आठ सौ रुपए तक का गिरावट आ सकता है क्योंकि 800 का सपोर्ट है एंड 800 पर यहाँ पर एडिंग एकोमुलेटिंग करना बेटर हो सकता है। इस तरीके से आपको एनालिसिस भी दी थी एंड आठ सौ रुपए का देखिए सपोर्ट बनाकर काफी अच्छा निकल रहा है, दो परसेंट का जंप भी देखने को मिला है हैप्पीएस्ट माइंड में। सो इस गिरावट में इसको भी ट्रैक किया जा सकता है, इसको रडार पर रखा जा सकता है बिकॉज ये स्टॉक 1600 का हाई लगा चुकी है एंड इस टाइम देख सकते हैं आप 50% के करेक्शन में है। 50% का करेक्शन वाकई हैप्पीएस्ट माइंड के लिए बेटर हो सकता है। एंड जो भी लॉन्ग टर्म के लिए portfolio के लिए अच्छा स्टॉक ढूंढ रहे हैं, ग्रोथ स्टॉक ढूंढ रहे हैं, देखिए ये वैल्यूएशन की वजह से यहाँ पर थोड़ी चीजें यहाँ पर प्रॉब्लमेटिक हैप्पीएस्ट माइंड हो रही है, बट फ्यूचरिस्टिक स्टॉक अगर ढूंढ रहे हैं तो हैप्पीएस्ट माइंड यहाँ पर आपके लिए बेटर ऑप्शन हो सकता है for investment purpose. Happiest Mind में अच्छा स्कोप है एंड लो प्राइस पर फोकस करना आप भी जानते हैं कि हमेशा बेटर होता है। यहाँ पर वैसे तो बहुत सारे स्टॉक हैं, ठीक है, आपको बहुत सारे स्टॉक देखने को मिल जाएँगे, जैसे कि आप बोलोगे इन्फोसिस नहीं बताया, विप्रो नहीं बताया, तो ये नहीं बताया, वो नहीं बताया, लेकिन जैसे कि वीडियो में स्टार्टिंग में बताया कि यहाँ पर उन्हीं स्टॉक्स को मैंने ट्रैक किया है जो 50% से ज्यादा के करेक्शन में है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इस वजह से मैंने जितने भी 50% से कम करेक्शन वाले थे उनको साइड किया है, सिर्फ उन्हीं स्टॉक को यहाँ पर लिया है जो 50% से ज्यादा के करेक्शन में है, 85% तक के करेक्शन में है।
कल का वीडियो जो आएगा उसमें मैं कोशिश करूंगी आपको ये बताने के लिए जो थर्टी परसेंट से कम वाले हैं लेकिन उनमें अपसाइड पोटेंशियल हो सकती है। सो कल का भी वीडियो के लिए वेट कीजिए। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट स्टॉक जो है रडार पर रखा जा सकता है उसमें अडानी ग्रीन एनर्जी है, जो इस टाइम आठ सौ अस्सी रुपए पर ट्रेड करी है। आज लगभग चार परसेंट का जंप भी देखने को मिला है। मैं यहाँ पर एक चीज आपको क्लियर करना चाहती हूँ, मुझे पर्सनली कभी भी अडानी स्टॉक्स अट्रैक्ट नहीं करते हैं। हाँ, हालांकि अडानी पोर्ट को मैंने कई बार फोकस कराया है, अडानी पोर्ट थोड़ा बेटर लगता है, उसमें फ्यूचर दिखता है। एंड इसके साथ ही मुझे इसके अलावा अडानी पावर हो गया, अडानी ग्रीन है, अडानी ट्रांसमिशन, इस तरह के जो भी स्टॉक्स हैं या फिर अडानी एंटरप्राइजेस ही क्यों ना हो, हाँ थोड़ा सा सेफ जोन में अडानी एंटरप्राइजेस मुझे लगता है अगर डाउन आए तो, बट अब मैंने बहुत ज्यादा इनको जो है फोकस नहीं कराया है क्योंकि पर्सनली मुझे थोड़ा सा इनसे तालमेल नहीं बनता है। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं लग रहा है कि अडानी ग्रीन एनर्जी जो है इस टाइम बहुत ही डाउन पर मिल रही है, एनर्जी सेक्टर में स्कोप अच्छा है। देन अडानी ग्रीन एनर्जी यहाँ पर थोड़ा बेटर हो सकता है एंड काफी डाउन पर स्टॉक मिल रहा है, तो क्यों ना थोड़ा बहुत जो रिस्क लेने लेना जानते हैं तो डाउन वाले स्टॉक को ट्रैक करें। 72% के करेक्शन में स्टॉक है, सो मुझे लगता है थोड़ा यहाँ पर बेटर हो सकता है। अडानी ग्रीन एनर्जी प्राइसेस काफी अच्छे लग रहे हैं। हालांकि मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मेजर सपोर्ट इसका पांच सौ रुपए का है। सो आठ सौ रुपए का सपोर्ट है मेजर इसका। फिलहाल देखिए आठ सौ रुपए का सपोर्ट है एंड आठ सौ रुपए का लेवल टूटता है तो सीधे कहीं रुकावट नहीं है, मेजर सीधे पांच सौ रुपए का सपोर्ट है। तो इसका भी ध्यान रखिए कि अगर अडानी ग्रीन जो भी यहाँ पर अगर फोकस करते हैं portfolio में है तो आठ सौ रुपए का लेवल बिल्कुल ही आपको मार्क करके चलना है। यहाँ पर मैं लेवल्स लगा देती हूँ, देख सकते हैं आप, ये आठ सौ रुपए का जो लेवल है बहुत ज्यादा यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। ये पूरा आठ सौ रुपए का, ये देख सकते हैं आप, आठ सौ रुपए का, आठ सौ रुपए का बहुत ही अच्छा जो है जोन है। अगर आठ सौ का लेवल टूटता है तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको ध्यान देना है, क्योंकि उसके बाद सीधे ये पांच सौ रुपए तक आ जाएगी, कहीं कुछ दिखाई नहीं देगा इसको। तो इसका भी ध्यान रखना है, क्योंकि पहले अभी मार्च में ही आज भी चुकी है आठ सौ रुपए तक, सॉरी पांच सौ रुपए तक, तो इसका भी ध्यान रखते हुए ही इसको फोकस करें। एंड रही बात स्ट्रांग होने की, तो मैं बताना चाहती हूँ कि इसका मेजर जोन देखिए ये लेवल है ग्यारह सौ साठ रुपए से लेकर बारह सौ सत्तर, ये थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग लेवल है। इसको जब तक नहीं क्रॉस करती तब तक अडानी ग्रीन स्ट्रॉन्ग नहीं होगा, तो इसका भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट जो है मैं केमिकल सेक्टर से Laxmi Organics industry small cap stock focus कराना चाहूंगी, जिसको रडार पर रखा जा सकता है। टू फिफ्टी फोर रुपीज पर ट्रेड करिए। हालांकि यहाँ पर बहुत सारे लोग मतलब बोलेंगे कि और भी तो स्टॉक हैं, लेकिन देखिए यहाँ पर क्या है कि चीजें बस वही है कि मैं यहाँ पर उन्हीं स्टॉक्स को फोकस करा रही हूँ जो फिफ्टी परसेंट से ज्यादा के करेक्शन में है। अगेन ये रिपीट करा रही हूँ मैं, फिफ्टी परसेंट से ज्यादा के करेक्शन में है एंड उसके बाद भी स्ट्रॉन्ग कैपेबिलिटीज उसमें नजर आ रही है। उन स्टॉक्स को ही यहाँ पर जो है हमने रडार पर रखा है। सो लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स की बात करें तो देखिए यहाँ पर ऑलरेडी स्टॉक छह सौ तीस रुपए का हाई लगा चुकी है एंड इस टाइम सिक्सटी परसेंट के करेक्शन में है, अपने मेजर सपोर्ट के आसपास है। सो मुझे लगता है कि लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स यहाँ पर थोड़ा सा बेटर हो सकता है। तीन सौ बीस रुपए के लेवल के ऊपर ही स्ट्रॉन्ग होगा स्टॉक, इस बात का ध्यान रखना है। तो अगर अभी एंट्री लेते हैं तीन सौ बीस का लेवल ना सस्टेन करे देन आप अपना शॉर्ट टर्म प्लान कर सकते हैं एंड तीन सौ बीस को सस्टेन करेगी तो ही आगे जो है इससे टारगेट मिल सकते हैं तीन सौ सत्तर चार सौ रुपए का। सो लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स बहुत ही ज्यादा डाउन पर, हम उन्हीं स्टॉक्स को फोकस कर रहे हैं जो जिनका फ्यूचर भी हो एंड बहुत ही डाउन पर इस टाइम मिल रहे हो। सो लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स यहाँ पर इसको भी रडार पर रखा जा सकता है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो यहाँ पर नेक्स्ट स्मॉल कैप है हमारा वेस्कॉन इंजीनियर्स लिमिटेड। हालाँकि देखिए यहाँ पर लगभग स्टॉक जो है रिपीटेड है, इनको पहले भी कवर करा चुकी हूँ एंड सस्ते प्राइस पर मिल रहे हैं, देन अगेन इस स्टॉक को जो है रडार पर रखना बेटर हो सकता है। वेस्कॉन इंजीनियर्स लिमिटेड 76 रुपीज पर ट्रेड करें। अब देखिए यहाँ पर मिक्सअप सारे हैं, कुछ प्राइसेस हाई वाले भी हैं, कुछ डाउन वाले भी हैं, कुछ स्मॉल कैप भी है, कुछ लार्ज कैप भी है, कुछ मिड कैप भी है। सो, इस वजह से चीजें मुझे लगता है कहीं ना कहीं एक काफी बेटर है। एंड जो investment प्लान कर रहे हैं लाइक गिरावट में एक portfolio बनाने के टेन के टेन stocks को भी आप फोकस कर सकते हैं, अपनी भी थोड़ी बहुत एनालिसिस करके, तब जाके चीजें थोड़ी बेटर होंगी, तब जाके आप अपना बेटर डिसीजन ले। यहाँ पर वेस्कॉन इंजीनियर्स लिमिटेड 76 रुपीज पर ट्रेड करिए, आज चार परसेंट का जंप देखने को मिला है, क्योंकि small cap and mid cap में ही ज्यादा तेजी देखने को मिल रही है एंड गिरावट भी इनमें ही ज्यादा देखने को मिली थी। सो, यहाँ पर देख सकते हैं दो सौ रुपए का लगभग हाई लगा चुकी है ये एंड इस टाइम 61 परसेंट के करेक्शन में स्टॉक है। सो, यहाँ पर चीजें कहीं ना कहीं बेहतर जो है नजर आ रही हैं। वेस्कॉन की बात करें तो ये लेवल काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा एक बार। ये सिक्सटी फाइव रुपीज का लेवल है एंड ये फिफ्टी रुपीज है। तो ये 64, 65 का जो रेंज है काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से देखिए ब्रेकआउट हुआ था, रिटेस्ट हुआ था, देन यहाँ पर निकला है। एंड अगेन जो ये गिरावट कर चुकी है ये भी रिटेस्ट, अगर इसको आप मंथली चार्ट है ये मंथली मैं इसलिए यूज करती हूँ, थोड़ा सा एक बड़ा व्यू दिख जाता है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से ब्रेकआउट, रिटेस्ट, देन ब्रेकआउट, फिर ब्रेकआउट के बाद ये रिटेस्ट कंप्लीट हो गया इस गिरावट में, देन यहाँ से निकल सकती है। तो इस वजह से मुझे लगता है कि वेस्कॉन थोड़ा सा बेटर है एंड टारगेट जो है कहीं ना कहीं इसे हंड्रेड प्लस एक्सपेक्ट किया जा सकता है, हंड्रेड प्लस एक सौ बारह, एक सौ चौदह। तो इस तरीके से यहाँ पर टेक्निकल हिसाब से बेटर है। सो वेस्कॉन को भी यहाँ पर फोकस किया जा सकता है क्योंकि स्टॉक में काफी अच्छा गिरावट भी देखने को मिला है, देख सकते हो आप लोग। नेक्स्ट देखते हैं अपना लास्ट स्टॉक। तो यहाँ पर जो लास्ट स्टॉक है एनबीसीसी लिमिटेड है, जो ऑलरेडी 55 के ब्रेकआउट के बाद 59 पर आपको फोकस कराया था। 60 के ऊपर स्टॉक स्ट्रांग होगा, 70 75 का ये सारे शॉर्ट टर्म लेवल्स भी फोकस कराया आपको। एंड इसके साथ ही रिटेस्ट होना था, बट यहाँ पर मार्केट के मूड ने पूरा जो है काफी करेक्शन दिया। अगेन स्टॉक 64 पर सस्टेनेबल है, आज डेढ़ परसेंट तक का जंप भी देखने को मिला है। सो एनबीसीसी यहाँ पर काफी अच्छा स्टॉक हो सकता है रडार पर रखने के लिए एंड इस गिरावट का बेनिफिट देखने के लिए। यहाँ पर चलिए इसको थोड़ा सा रिमूव करते हैं एंड देख सकते हो आप लोग जैसा कि 50% से ज्यादा करेक्शन वाले स्टॉक को ही हम यहाँ पर फोकस कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये लगभग 146 लगभग डेढ़ सौ का जो है जंप दिखा चुकी है एंड ये स्टॉक 56% के यहाँ पर 55.92% देख सकते हैं, 56% के गिरावट में है। तो कहीं ना कहीं चीजें थोड़ी सी बेटर हो सकती हैं इस गिरावट में इसको फोकस करने के लिए। काफी इंपॉर्टेंट लेवल है ये, देख सकते हैं जस्ट उसके नियर अबाउट ही है ये। इसका ब्रेकआउट डब्ल्यू आपको क्लियर यही चीज समझाई थी, डब्ल्यू का ब्रेकआउट इसका ब्रेकआउट कर चुकी है एंड इसी का काफी अच्छा सपोर्ट भी ले रही है, रिटेस्ट भी कंप्लीट हो चुका है। एंड उसके बाद 64, 70 एंड 75 जो शॉर्ट टर्म लेवल्स आपको बताए थे कि वहां से रिटेस्ट हो सकता है, एग्जैक्टली वैसा हुआ भी, 75 के लेवल से रिटेस्ट देखने को मिला। सो, अब 70 75 के ऊपर ही स्टॉक जो है स्ट्रॉन्ग होगा एंड कहीं ना कहीं 100 प्लस एक्सपेक्टेशंस हो सकता है। एंड आपको बता दूं कि इन फ्यूचर अपने ये डब्ल्यू भी कंप्लीट कर सकती है, जो कि आपको 130 टू 140 का भी टारगेट आगे एक्सपेक्टेड हो सकता है। सो, इस गिरावट में एनबीसीसी को भी फोकस किया जा सकता है।
सो, इस गिरावट में इन टेन स्टॉक्स में से कौन सा आपके portfolio में है, कौन सा आप फोकस करना चाहेंगे, एंड ये जो आज का कंटेंट था कितना बेटर लगा है, क्योंकि यहाँ पर हमने 50% से ज्यादा करेक्शन वाले एंड जिन स्टॉक्स में अच्छी आगे एक्सपेक्टेशंस है उनको ही फोकस कराया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, जिसमें मैं कल आपको वो बताने वाली हूँ जिनमें अपसाइड पोटेंशियल्स अच्छी हो सकती है, लेकिन 30% से कम वाले भी उसमें इंक्लूडेड रहेंगे। सो उसके लिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.